आप भी परेशान हो दाद khaj khujli से। दोस्तों, जब हमें दाद हो जाती है यानी कि रिंगवर्म हो जाते हैं तो इससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा खुजली पड़ती है और ये दाद गोल गोल चकत्ते टाइप हो जाते हैं, यानी कि त्वचा पर गोल गोल लाल लाल निशान होता है और छोटे छोटे फुंसी टाइप के दाने हो जाते हैं। तो आज का जो मैं नुस्खा आपको बताऊंगी, इस नुस्खे से आपकी दाद khaj khujli जड़ से खत्म हो जाएगी, वो भी मात्र दो दिन में। आप इसे यूज करिए और आप देखना आपकी पुरानी से पुरानी दाद khaj khujli को ये जड़ से खत्म कर देगा। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा ये लहसुन। आप देख सकते हैं मैं लहसुन की कलियां ले रही हूं और इस लहसुन की कलियों का मैं निकाल रही हूं छिलका। दोस्तों, लहसुन में क्या होता है, एंटी बैक्टीरियल गुण और एंटीबायोटिक गुण और साथ ही साथ एंटी फंगल गुण। ये जो लहसुन होता है आपकी दाद khaj khujli में जो बैक्टीरिया हो जाते हैं धूल मिट्टी गंदगी की वजह से, नमी की वजह से, उन बैक्टीरिया को ये मारता है यानी कि खत्म करता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सात से आठ कलियां आपको लहसुन की लेनी है, उसका छिलका निकालना है और अब इसको हम डालेंगे इमाम दस्ते में और इसको हम क्या करेंगे, इसका बना लेना है हमें पेस्ट, यानी कि इसका हमें चटनी बना लेनी है। अगर आपके पास में इमाम दस्ता नहीं है तो आप इसको ग्रेट भी कर सकते हो, कद्दूकस भी कर सकते हो लहसुन को। तो यहाँ पे मैंने इसका अच्छे से बारीक सा पेस्ट बना लिया है। अब इस पेस्ट को हमें करना क्या है, छन्नी से इसको हमें छान लेना है। कहने का मतलब है लहसुन का हमें चाहिए दोस्तों जूस। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लहसुन की चटनी को मैंने क्या किया है, इस छन्नी में डाला है और इसका सारा जूस हम इस कटोरी में निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से सारा जूस हमें इसमें निकालना है। दोस्तों बहुत अच्छा नुस्खा है, जब आप इसे यूज करेंगे तो आपको तुरंत यानी कि पाँच मिनट के अंदर आपकी दाद khaj khujli में आराम मिलेगा। आपकी दाद में चाहे खुजली होती हो या कितना भी पुराना दाद खाज हो गया हो, दाद khaj khujli, दोस्तों आप इस नुस्खे को ट्राई करना, बहुत अच्छा नुस्खा है, आपको तुरंत आराम मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लहसुन का जूस निकाल लिया है, रस निकाल लिया है। अब इसके बाद में इसमें दूसरी सामग्री हम डालेंगे, ये है दोस्तों नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल। नारियल का तेल आप किसी भी कंपनी का, अच्छी कंपनी का ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो नारियल का तेल होता है ये भी एंटीबायोटिक की तरीके से काम करता है और दाद khaj khujli में ये ठंडक देता है, ठीक है ना। आपके त्वचा की दाद khaj khujli को भी मिटाएगा, और बहुत जल्द मिटाएगा, यानी कि then there मिटाने की ताकत रखता है ये नारियल का तेल और लहसुन का जूस, ठीक है ना। इस तरीके से हमें एक चम्मच इसमें डाल देना है नारियल का तेल और अब इसको हम अच्छे से करेंगे मिक्स। दोस्तों ये हो गया आपका नुस्खा तैयार। इस नुस्खे को आप बना करके इसको रखिएगा और इसे आप लगाइएगा अपनी दाद खाज खुजली में। आपको कैसे लगाना है, शरीर में कहीं पर भी आपके दाद खाज खुजली है उस जगह पर आप क्या करें, एक रुई ले लीजिए, यानी कि कॉटन ले लीजिए और कॉटन को इस रस में डुबोइए, ठीक है ना। इसको भिगो लें कॉटन को इसी रुई में, यानी कि रुई को भिगो लें इस रस में और भिगोने के बाद में आपको क्या करना है, इसे जहां कहीं भी आपके दाद खाज खुजली है उस जगह पर आप इस तरीके से इस रस को लगा दीजिए। दोस्तों आप देखना जैसे ही आप लगाएंगे आपकी खुजली तो तुरंत चली जाएगी। जब दाद हो जाता है तो उसमें खुजली दोस्तों बहुत ज़्यादा होती है। दोस्तों दाद हमें जो होती है वो नमी की वजह से होता है। कभी ऐसा होता है जैसे प्राइवेट एरिया में आप अच्छे से नहीं पहुंचते, नहाते हैं अच्छे से नहीं पहुंचते हैं, नमी रह जाती है, या फिर पसीने की वजह से दाद खाज खुजली हो जाती है, धूल मिट्टी गंदगी की वजह से भी हो जाती है। तो आप इस तरीके से जहां कहीं भी आपके दांत खाज खुजली है उस जगह पर आराम से इस नुस्खे को यानी कि इस जूस को लगाइएगा और लगा करके इसको आप करीबन एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए, लगा रहने दीजिए और उसके बाद साफ कर लीजिए। इस तरीके से आपको पूरे दिन में तीन बार लगाना है। आप देखना आपकी दाद खाज खुजली बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों इस तरीके से इस नुस्खे को आप दो दिन तक लगा लेना, आप देखेंगे आपकी दाद खाज खुजली जड़ से ख़त्म हो चुकी है। तो दोस्तों आप इस नुस्खे को यूज करिए और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना, आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। अगर आपका बहुत ज़्यादा पुराना है तो आप इसको एक दिन और यूज कर लेना। वीडियो।